नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Fact Show में। तो दोस्तों, सऊदी और चीन को लेकर एक ऐसी खबर आई है जिसने तमाम एंटी चाइना ब्लॉक कंट्रीज को हैरान कर दिया है, खासकर कि अमेरिका सबसे ज्यादा शौक में है। और राजधानी वॉशिंगटन डीसी में तो हालात ये हैं कि चाहे राष्ट्रपति बाइडन हो या फिर उनके विपक्षी डोनाल्ड ट्रंप, किसी के पास भी इसका आंसर नहीं है। दोनों ये सोच रहे हैं कि हमारे होते हुए ये हो कैसे गया, चीन ये करने में कामयाब हुआ तो हुआ कैसे। वहीं दूसरी तरफ बात करें सऊदी अरेबिया की, तो ये उनके लिए एक बहुत बड़ा जुआ है, गैम्बल है, क्योंकि वो अमेरिका के खिलाफ एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा रिस्क ले रहे हैं और अगर अमेरिका अपनी पर आ गया तो चीन उन्हें किसी भी सूरत में बचा नहीं पाएगा। और इसीलिए सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इतना बड़ा रिस्क क्यों ले रहे हैं, ये सबकी सोच से परे हैं। लेकिन इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं इस खबर को। तो दोस्तों, न्यूज कुछ इस प्रकार से निकलकर सामने आई है कि सऊदी अरेबिया जो दुनिया में सबसे ज्यादा तेल बेचता है, वही देश अब अपने खुद के देश में क्लीन एनर्जी को बढ़ावा देना चाहता है और इनका टारगेट है 2035 तक पूरी तरीके से शिफ्ट हो जाना क्लीन एनर्जी पर। खास करके बात करें बिजली की, जो अभी तक गैस कोयला जलाकर बनाई जाती है, इनका टारगेट है उसे पूरी तरीके से ख़त्म करना और क्लीन एनर्जी से बिजली बनाना। लेकिन ये कैसे संभव होगा? परमाणु प्लांट से। दरअसल इनका टारगेट है कि न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए ये अपने देश के लिए बिजली बनाएंगे और इसको लेकर इन्होंने सबसे बड़ा प्लान शुरू कर दिया है। और इनके इस प्लान में कई देशों ने अपने टेंडर जारी किए हैं, जैसे कि फ्रांस है, इसके अलावा जर्मनी है, ब्रिटेन का भी नाम निकलकर सामने आ रहा है, रूस भी है, लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग नाम है चाइना का। और बताया जा रहा है कि चाइना सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है। और स्क्रीन पर आप रिपोर्ट देखिए, खबर ये आई है कि सऊदी अरेबिया बहुत ही जेन्युइन तरीके से इंटरेस्टेड है चीन की न्यूक्लियर एनर्जी बिड पर। जो चीन ने बिड पेश करी है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है, क्योंकि जो पश्चिमी देश है वो ज़्यादा टेक्नोलॉजी इन्हें देने को तैयार नहीं है। इसके अलावा जो पश्चिमी देशों ने बिड पेश करी है ना, उसमें ये अपनी सबसे एडवांस न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इन्हें ऑफर नहीं कर रहे, जो आउटडेटेड हो चुकी है वो टेक्नोलॉजी देने को तैयार है सऊदी अरेबिया को। वहीं चीन 21वीं सदी की सबसे एडवांस न्यूक्लियर एनर्जी की टेक्नोलॉजी देने को तैयार है सऊदी अरेबिया को, और वो भी बहुत ही ज़्यादा कम कीमत में। और इसीलिए सऊदी अरेबिया चीन की बिड एक्सेप्ट कर सकता है, जिसके बाद फिर चीनी कंपनियां सऊदी अरेबिया के अंदर न्यूक्लियर पावर प्लांट तैयार करेंगी। और अगर ऐसा होता है, जिसके चांस हद से ज़्यादा है, लगभग 70-80% यही लग रहा है कि सऊदी अरेबिया चीन की बिड ही एक्सेप्ट करेगा, तो ये पश्चिमी देशों के लिए, खासकर कि अमेरिका के लिए सबसे तगड़ा और करारा झटका है। क्योंकि सऊदी अरेबिया एक ऐसा देश है जो पिछले 50 से भी ज़्यादा सालों से अमेरिका का सबसे ट्रस्टेड पार्टनर है, दोनों ने मिलकर खूब कांड करे हैं पूरे अरब वर्ल्ड में। और एक तरीके से आप ऐसा कह सकते हो कि सऊदी अरेबिया के ज़रिए अमेरिका पूरे अरब वर्ल्ड को रूल करता है, जिस देश पर चाहता है उस पर अटैक कर देता है, जिस देश पर चाहता है वहाँ पर तख्ता पलट करवा देता है। और अमेरिका पूरे अरब वर्ल्ड में ये सब कुछ करता है सऊदी अरेबिया को केंद्र बनाकर, अपना मेन बेस बनाकर। इससे आप समझ जाइए कि सऊदी अरेबिया अमेरिका के लिए कितना महत्वपूर्ण है। लेकिन अब यही सऊदी अरेबिया बहुत तेज़ी से चीन की तरफ़ शिफ्ट हो रहा है। वो कैसे? अब से कुछ ही महीनों पहले सऊदी अरेबिया ने चीन के साथ डील कर ली है कि अगर आप हमसे कच्चा तेल खरीदोगे तो हम युआन में, जो चीन की करेंसी है, उसमें पेमेंट एक्सेप्ट कर लेंगे। और ये एक बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग खबर थी, क्योंकि सऊदी अरेबिया ने अमेरिका के साथ 40 साल पहले डील करी थी कि जो भी देश हमसे तेल खरीदेगा, हम सिर्फ़ डॉलर में ही उसे तेल बेचेंगे। लेकिन लेकिन चीन और सऊदी की इस तेल डील ने दोनों देशों की दोस्ती में एक बड़ी दरार डाल दी थी। लेकिन अब जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बात सामने आ रही है ना, ये बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात होगी, क्योंकि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी कोई मज़ाक नहीं है, ये एक जोक नहीं है, ये एक सीरियस टेक्नोलॉजी है। और एक देश किसी दूसरे देश को जब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देता है ना, इसका मतलब उन दोनों के बीच में जो अलायंस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक है और उनके संबंध बहुत ज़्यादा मज़बूत हैं। इसका सबसे बढ़िया उदाहरण आप देख लीजिए, भारत अमेरिका की न्यूक्लियर एनर्जी डील। 2008 में ये डील हुई थी। उस समय तक भारत अमेरिका के संबंध कुछ खास नहीं थे, लेकिन इस डील के होने के बाद भारत को वैसे तो कोई बड़ा फ़ायदा नहीं मिला, लेकिन एक बात साफ़ हो गई थी उस समय कि भारत अमेरिका के संबंध ऐतिहासिक ऊंचाइयों पर पहुँचेंगे, जैसा कि आज हो भी रहा है। अमेरिका हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर बन चुका है, दोनों देश एक दूसरे को एडवांस टेक्नोलॉजी सप्लाई कर रहे हैं, दोनों देश बड़े बड़े युद्धाभ्यास करते हैं, चीन के खिलाफ मिलकर रणनीति बनाते हैं और भविष्य के लिए जो खाका है वो दोनों देश मिलकर तैयार कर रहे हैं। इससे आप समझ जाइए कि जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी होती है ना, वो किन्हीं भी दो देशों के बीच में अच्छे संबंधों की नींव मानकर आप चलिए, जिस पर बहुत ही शानदार मकान बनेगा। और इसीलिए सऊदी और चीन के बीच में अगर ये न्यूक्लियर एनर्जी डील होती है तो ये ऐतिहासिक होगी और अमेरिका के लिए सबसे करारा झटका होगा। लेकिन फिर भी ये सऊदी अरेबिया के लिए हाईली रिस्की है, क्योंकि आपने देखा ही होगा कि अरब वर्ल्ड में अमेरिका अपने खिलाफ एक लेवल तक ही रेजिस्टेंस एक्सेप्ट करता है। एक बार जब अमेरिका के सब्र का बाँध टूट जाता है तो या तो वहाँ पर तख्ता पलट होता है या फिर उस देश का सर्वनाश। और इसीलिए सऊदी अरब से जुड़े हुए ही लोग कई बार ये कह रहे हैं कि हमारे जो क्राउन प्रिंस है ना, मोहम्मद बिन सलमान, वो अमेरिका के खिलाफ फैसले तो ले रहे हैं, लेकिन बहुत ही जल्दी, मतलब ये फैसले 10 साल बाद लेने थे जब चीन की सेना बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग हो जाती।
आज की तारीख में स्थिति ये है कि अमेरिका के सब्र का बांध अगर टूट गया ना और उसने फैसला लिया कि अब हम सऊदी अरेबिया और उनके क्राउन प्रिंस को सबक सिखाएंगे, तो ऐसी स्थिति में चीन सऊदी अरेबिया की ज़्यादा मदद नहीं कर पाएगा, क्योंकि चीन की मिलिट्री पावर अमेरिकी मिलिट्री पावर के मुकाबले कुछ भी नहीं है। उनसे खुद अपना साउथ चाइना सी नहीं संभल रहा, और अगर कल को सऊदी अरेबिया संकट में फंसता है तो वो सऊदी अरेबिया की मदद कतई नहीं कर पाएंगे। और इसीलिए कहा जा रहा है कि सऊदी अरेबिया का जो ये मूव है ये हाईली रिस्की है। अब देखने वाली बात है कि अमेरिका इस पर क्या एक्शन लेता है। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you very much for watching video.